Guys, myself Bunny Verma and you are watching my YouTube channel The Bny Tech. So guys, आज हम बात करने वाले हैं ASUS के S16 मॉडल के बारे में, जो कि अभी रिसेंट लॉन्च हुआ है 2024 में। सो, अगर इसके मॉडल की बात करते हैं तो ये S5606 मॉडल है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन यूज़र्स की जो एक अल्ट्रा पोर्टेबल लैपटॉप देख रहे हैं, जिनको अच्छा लैपटॉप चाहिए, प्लस मेटलिक बिल्ड चाहिए, डिस्प्ले अच्छी चाहिए, बैटरी पिकअप अच्छा चाहिए, कूलिंग वेंट अच्छे चाहिए, मीन्स आपका लैपटॉप हीटअप ना करे, प्लस जिन्होंने ट्रैवल करना है। सो, ये हमारा लैपटॉप है जो कि आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरी करता है। ये ASUS का Vivo X16 लैपटॉप है। तो सबसे पहले हम इसके डिज़ाइन की बात करते हैं। तो जो इसका डिज़ाइन है वो मेटलिक एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम अलॉय के साथ बना हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा बिल्ड के साथ है। अगर हिंजेस की बात करते हैं तो काफ़ी अच्छी हिंजेस है इसकी, दो छोटी छोटी हिंजेस हैं बट काफ़ी स्ट्रॉन्ग हिंजेस हैं। आप इसको वन हैंड से, सिंगल हैंड से इजीली ओपन कर सकते हैं। सो, जो इसकी बिल्ट होती है मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड होती है, जो कि आपके hinge test, drop test, vibration test, काफ़ी सारे टेस्ट पास होते हैं, जिसको कि हम मिलिट्री ग्रेड स्टैंडर्ड बोलते हैं 810। कलर कॉम्बिनेशन की बात करते हैं तो इसमें हमारे पास दो कलर आते हैं। एक मिस्ट ब्लू कलर है जो कि हमारे पास ये कलर है, मिस्ट ब्लू कलर है, एंड इसका जो सेकंड वेरिएंट है वो है नेचुरल ब्लैक कलर। तो इसमें दो कलर आते हैं। इसके प्रोसेसर की बात करते हैं तो इसमें हमें अल्ट्रा कोर प्रोसेसर देखने को मिलेंगे, जो कि अभी रिसेंट जो प्रोसेसर आए हैं अल्ट्रा, इसमें ultra five, ultra seven and ultra nine तीन वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि आपको 16 कोर एंड 22 थ्रेड्स देखने को मिल जाएंगे। अगर अल्ट्रा 5 की बात करते हैं तो उसमें आपको 18 थ्रेड देखने को मिलेंगे। अगर पी कोर और ई कोर की बात करते हैं एंड न्यूरल कोर की बात करते हैं तो उसमें आपको 6 P core and 8 E core मिलेंगे एंड 2 न्यूरल कोर देखने को मिल जाएंगे, जिससे कि आपके लैपटॉप की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी होने वाली है। आप ईजिली हैवी टास्क कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसमें कुछ टास्क किए थे, अगर हम अडोब के सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं या आप जी टी ए 5 वगैरह खेल रहे हो तो आप इसको टेन एटी पी पे ईजिली रन कर सकते हो, आपका ये सपोर्ट करता है। इससे हैवी के लिए फिर आपको डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड पे ही जाना पड़ेगा, क्योंकि ये अल्ट्रा पोर्टेबल लैपटॉप है। ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं तो उसमें इंटेल का अपना आर्क ग्राफिक कार्ड है, जो कि ऑन बोर्ड ग्राफिक कार्ड होता है, इंटेल का अपना शेयर्ड मेमोरी होता है। प्लस इसमें एन पी यू टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगी, जो कि ए आई बेस्ड होता है, जिससे कि आपके जी पी यू के प्रोसेसिंग कम हो जाती है, जो कि आपका मेन जो एन पी यू है, जो हार्डवेयर है, जो कि आपका डेडिकेटेड एन पी यू है, वही आपका आधे से ज़्यादा काम जी पी यू का संभाल लेता है, जिससे कि आपको आपके बैटरी पैक, आपकी जो बैटरी कंजम्पशन है वो कम हो जाती है, आपका जो सी पी यू जी पी यू है उसका लोड कम हो जाता है। नेक्स्ट इसके बात करते हैं रैम की, तो इसमें हमें हमारे पास डी डी आर फाइव का sixteen G B and thirty two G B तक एक्सपेंडेबल रैम सपोर्ट करता है, जो कि आपका सिक्सटी फोर मेगाहर्ट्ज़ का रैम है, D D R five, L P D D R five. Memory की बात करते हैं तो इसमें हमारे पास जेन फोर की N V M E one T B तक की एस एस डी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा।
तो सबसे मेन इसका जो डिस्प्ले है, जैसे कि मैंने आपको बताया इसका नाम ही एस सिक्सटीन है, सो इसका जो डिस्प्ले है सिक्सटीन इंच का डिस्प्ले है, प्लस थ्री पॉइंट टू के ओ एल ई डी डिस्प्ले है, जो कि अभी तक का सबसे लेटेस्ट वर्जन है ओ एल ई डी का, जिसमें कि आपको जो डिस्प्ले की स्मूथनेस है, डिस्प्ले की ब्राइटनेस है, इसमें आपको 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी ब्राइटर है। अगर आप सनलाइट में यूज़ कर रहे हो, आप ट्रैवलिंग कर रहे हो, तो आपको डिस्प्ले का ब्राइटनेस का कोई इशू नहीं आने वाला। एंड जो इसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, जो कि आपके डिस्प्ले को और भी ज़्यादा स्मूथ बना सकता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप जी टी ए फाइव को टेन एटी पी पे ईजिली रन कर सकते हो, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ इसमें गेमिंग कर सकते हो, प्लस इसमें डिजाइनिंग वगैरह कर सकते हो ईजिली, कोई इशू नहीं आएगा। बात करते हैं इसके पोर्ट्स की, तो इसमें हमें फुल फ्लैज I/O port देखने को मिल जाएंगे। वैसे क्या होता है, अल्ट्रा पोर्टेबल लैपटॉप में आपको पोर्ट्स के साथ थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, पर इसमें आपको एच एम आई पोर्ट देखने को मिल जाएगा जो कि 1.4 के साथ है। दो आपको type C Thunderbolt port देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप पावर डिलीवरी ले सकते हो, प्लस डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हो। यहाँ पे आपको memory कार्ड का जैक देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको हेडफोन का जैक देखने को मिल जाएगा। अगर दूसरी साइड बात करते हैं तो यहाँ पे आपको दो USB Type-A 3.2 port देखने को मिल जाएंगे, तो आपको फुल फ्लैज I/O ports की connectivity देखने को मिलेगी, जिससे कि आप इजीली कोई भी टास्क कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हो। इसके कैमरा के बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारे पास प्राइवेसी शटर वेबकैम देखने को मिल जाएगा, जो कि आपका टेन एटी पी जो सपोर्ट करता है। प्लस इसके कैमरे में हमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलेंगे, जिससे कि आप इजीली अपने बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हो, अपना फेस को फोकस कर सकते हो। एंड इसमें आपको नॉइज़ कैंसलेशन माइक देखने को मिलेगा, जो कि two way noise cancellation mic है, जिससे कि आप इजीली वीडियो कॉल्स, मीटिंग्स, अपनी क्लासेस इजीली कर सकते हो, जिसमें कि आपको बैकग्राउंड का साउंड बिल्कुल जीरो के बराबर, जीरो डीबी के बराबर हो जाएगा। इसमें आपको ASUS की आईस्कूल टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी, जो कि आईस्कूल थर्मल टेक्नोलॉजी है, जिसमें कि आपको ड्यूल फैन देखने को मिलेंगे। एंड इसमें 97 ब्लेड्स के आप, आपके फ़ैन होंगे, ड्यूल फ़ैन होंगे, जिससे कि आपका जो वेंट है, आपका जो थर्मल है काफ़ी अच्छे रहेंगे। अगर वेंट की बात करते हैं तो इसमें यहाँ से प्रॉपर आपको वेंट देखने को मिल जाएगा, इन एंड आउट का वेंट आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपको लैपटॉप के हीटिंग के चांस मिनिमाइज हो जाते हैं। प्लस आपको यहाँ पे एक रबड़ की ग्रिपिंग देखने को मिलेगी, जिससे कि ये तो आपका जो वेंट है वो ब्लॉकेज नहीं होता अगर आप रेगुलर यूज़ कर रहे हो, कहीं भी टेबल वगैरह पे यूज़ कर रहे हो। नेक्स्ट इसके ट्रैक पैड की बात करते हैं तो विंडो बेस्ड लैपटॉप में इतना बड़ा ट्रैक पैड आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो कि सारे आपके गेस्चर सपोर्ट करता है। नॉर्मली जो इतना बड़ा ट्रैक पैड आपको आईओएस में देखने को मिलेगा, तो आपको ये विंडो बेस्ड लैपटॉप में काफ़ी लार्जर ट्रैक पैड देखने को मिल रहा है विद ग्लास, जो इसका ट्रैक पैड है ग्लास का ट्रैक पैड है, तो काफ़ी स्मूथ है एंड ये आपके सारे गेस्चर सपोर्ट करता है। नेक्स्ट कीबोर्ड की बात करते हैं तो इसमें आपको वन जोन का आर जी बी चिकलेट कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपकी टाइपिंग काफ़ी अच्छी होने वाली है। एंड आपको जो आर जी बी कीबोर्ड है वो पहले गेमिंग लैपटॉप में ही देखने को मिलता था, तो इसमें आपको बेसिक अल्ट्रा पोर्टेबल लैपटॉप में भी आर जी बी कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा, जिसको कि आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो किसी भी लाइट के साथ, जैसे कि मैंने ब्लू लाइट के साथ किया हुआ है। प्लस मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आपको इसमें डेडिकेटेड को पायलट का बटन दिया है, जैसे कि आप इजीली अपना को पायलट ऑन करके कुछ भी इसको को पायलट की हेल्प से कुछ भी आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो। एंड आपको अगर फंक्शन की इसके बारे में दिखाऊं तो आपको यहाँ पे इमोजीज का बटन, माइक ऑन ऑफ का बटन एंड ASUS का माई ASUS एप्लीकेशन का बटन, सो काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फंक्शनिंग बटन दिए हैं, जिससे कि आपके टास्क बहुत ही ईजी और बहुत ही फास्ट होने वाले हैं। कनेक्टिविटी की तो इसमें वाईफाई सिक्स ई लेटेस्ट जो वाईफाई है वो आपको देखने को मिलेगा, प्लस ब्लूटूथ 5.3 देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपकी कनेक्टिविटी काफ़ी फास्टर होगी एंड लोअर लेटेंसी होगी। आपको अगर आप कोई हैवी टास्क कर रहे हैं या कोई इंटरनेट बेस्ड टास्क कर रहे हैं तो आपको कनेक्टिविटी का कोई इशू नहीं आएगा। की बात करते हैं तो इसमें सेवेंटी फाइव वॉट तक की आपको बैटरी देखने को मिलेगी, जिसमें कि आपको फुल डे का बैटरी बैकअप मिलता है। बट फुल डे होता है अगर आप कोई बेसिक टास्क कर रहे हैं विदाउट इंटरनेट। तो अगर आप कोई हैवी टास्क कर रहे हैं लाइक गेमिंग कर रहे हैं या कोई अडोब के सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं या आप यूट्यूब वगैरह देख रहे हैं, तो आपके यूजिंग के अकॉर्डिंग बैटरी आपको बैकअप देगी। इसके अडाप्टर की बात करते हैं तो इसमें हमें 90 वोट का टाइप सी अडाप्टर देखने को मिलेगा, जो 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 कि ASUS क्लेम करती है 49 मिनट्स में आपका 60 परसेंट प्लस चार्ज कर देता है। एंड ये टाइप सी चार्ज है, सो काफ़ी लाइट वेट है, तो कैरी करना भी ईजी रहता है। अगर वेट की बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया ये अल्ट्रा पोर्टेबल लैपटॉप है, तो इसका जो वेट है ओनली 1.5 के जी वेट है, जिसको कि आप इजीली ट्रैवल कर सकते हैं, इजीली आप कहीं पे भी लेके जा सकते हैं। तो जो ये लैपटॉप है, जिन्होंने जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं या जो बिगनर्स हैं जिन्होंने अभी कोडिंग डिज़ाइनिंग करनी है या जिनको थोड़ा बहुत गेमिंग वगैरह करना है, तो उनके लिए ये परफेक्ट चॉइस है। लास्ट में इसके प्राइस की बात करते हैं तो इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया अल्ट्रा फाइव, अल्ट्रा सेवन और अल्ट्रा नाइन तीन वेरिएंट आते हैं। जो इसका बेस वेरिएंट है अल्ट्रा फाइव, ये आपका स्टार्ट हो जाता है नाइन्टी नाइन थाउजेंड से। तो नाइन्टी नाइन अंडर वन लाख के बजट में आपको इतने अच्छे फीचर्स के साथ अल्ट्रा पोर्टेबल लैपटॉप देखने को मिल रहा है। सो काफ़ी अच्छा लैपटॉप है। Thank you so much.